नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके चैनल में, जहां आज हम बात करेंगे Ek Bharat Shrestha Bharat की। यह विचार Sardar Vallabhbhai Patel का था, जिन्होंने एक अखंड भारत का सपना देखा था। आज प्रधानमंत्री narendra modi के नेतृत्व में यह सपना साकार होता दिख रहा है। तो आइए जानते हैं कैसे PM Modi Sardar Patel की इस दूरदर्शिता को आधुनिक भारत में नया आयाम दे रहे हैं। Sardar Patel का सपना था कि भारत एकजुट, शक्तिशाली और सांस्कृतिक दृष्टि से समृद्ध हो। स्वतंत्रता के बाद Sardar Patel ने लगभग 562 रियासतों का एकीकरण कर भारत को अखंड बनाने में अहम भूमिका निभाई।
The moderation, the diplomacy, and with his characteristic humility, the manner in which Patel managed to forge all these princely states, 500 plus of them, individually negotiating with several princes, various transfer of power documents, and put India in the map of India in the manner that we see today. It was a Herculean task which he managed to accomplish in a very short time.
आज प्रधानमंत्री narendra modi उसी दिशा में आगे बढ़ते हुए Ek Bharat Shrestha Bharat अभियान को मजबूत बना रहे हैं। यह कार्यक्रम PM Modi की सरकार ने वर्ष 2015 में शुरू किया। इसका उद्देश्य देश के हर कोने में विभिन्न संस्कृतियों और भाषाओं के बीच एकता को बढ़ावा देना है। इसके जरिए हम सब एक दूसरे की भाषाओं, संस्कृतियों और त्योहारों को समझ पाते हैं, जिससे भारतीय समाज और समृद्ध होता है। PM Modi का एक बड़ा कदम
Sardar Patel के जीवन की राजनीति का प्रारंभ ही किसानों की समस्या से हुआ था। तो भारत के हर किसान को सशक्तिकरण करना, ग्रामीण क्षेत्रों का सर्वांगीण विकास होगा। इस प्रकार से किसानों के उत्थान के लिए मोदी जी ने वही कार्य से मुझे लगता प्रेरणा ली होगी जो Sardar Patel ने किया।
यह है कि उन्होंने Sardar Patel की 100 ऊंची स्टैचू ऑफ यूनिटी का निर्माण किया, जो न केवल Sardar Patel को सम्मान देने का प्रतीक है, बल्कि उनके द्वारा बनाए गए एकीकृत भारत को भी दर्शाता है। यह स्टैच्यू पूरी दुनिया के सामने हमारी एकता का प्रतीक बन चुकी है और हर भारतीय के दिल में गर्व का स्थान रखती है। एक भारतीय श्रेष्ठ भारत पहल के तहत भारत के राज श्रेष्ठ भारत।
हमारे नगर में एक अच्छा पुस्तकालय था और नरेंद्र भाई जब भी समय मिले वहाँ जाके वो अनेक क्रांतिकारियों की, अनेक नेताओं की पुस्तकें पढ़ते थे। उनके ऊपर सबसे ज़्यादा लोखंडी मनोबल के Sardar Vallabhbhai Patel थे, उनका प्रभाव ज़्यादा था।
हर राज्य का एक जोड़ी राज्य होता है, जिससे दोनों राज्य एक दूसरे की संस्कृति, भाषा, त्योहारों और परंपराओं को समझते हैं। इससे राष्ट्रीय एकता और सांस्कृतिक विविधता का आदान प्रदान बढ़ता है। PM Modi ने देश में इंफ्रास्ट्रक्चर पर विशेष ध्यान दिया है। नए राजमार्ग, रेलवे प्रोजेक्ट्स और हवाई अड्डों के विकास के माध्यम से देश के कोने कोने को जोड़ने का काम हो रहा है।
Narendrabhai उन मणिबेन को बड़ी बहन मानते हैं। अब नरेंद्र भाई ने जो साइकिल रैली निकाली थी आपातकाल के विरुद्ध में, उसको मणिबेन ने हरी झंडी दिखाई थी।
हाल ही में शुरू की गई भारतमाला परियोजना और उड़ान योजना इस कड़ी में अहम है। इससे न केवल कनेक्टिविटी बढ़ी है, बल्कि भारत के हर नागरिक को एक मजबूत राष्ट्र का एहसास भी होता है। शिक्षा नीति 2020 के माध्यम से छात्रों को भारतीय संस्कृति, भाषा और इतिहास की जानकारी दी जा रही है। इसके अलावा स्किल इंडिया और डिजिटल इंडिया जैसे अभियान भी चलाए जा रहे हैं, ताकि युवा वर्ग को सशक्त और आत्मनिर्भर बनाया जा सके। Ek Bharat Shrestha Bharat की सोच का हिस्सा है कि हर भारतीय आत्मनिर्भर बने। इसके लिए PM Modi ने आत्मनिर्भर भारत अभियान चलाया और वोकल फॉर लोकल पर जोर दिया। इसका मकसद है कि हम अपने देश के उत्पादों को प्राथमिकता दें और भारत को आत्मनिर्भर और आर्थिक रूप से सशक्त बनाएं। तो दोस्तों, यह है Ek Bharat Shrestha Bharat की दिशा में प्रधानमंत्री मोदी की कुछ महत्वपूर्ण पहलें। Sardar Patel का सपना था कि भारत सिर्फ भौगोलिक रूप से ही नहीं, बल्कि दिलों से भी एक हो। PM Modi की योजनाएं इसी उद्देश्य की ओर ले जाती है, जहां हर नागरिक को एकता और गर्व का एहसास हो सके। आइए हम सब भी उनके सपने को साकार करने में अपना योगदान दें और एक मजबूत, आत्मनिर्भर और अखंड भारत का हिस्सा बने। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। था मुने देश। धन्यवाद।